नमस्कार साथियों, आज के टॉपिक में हम जनजातीय गौरव दिवस पर निबंध लिखेंगे। सबसे पहले हेडिंग डालेंगे रूपरेखा। रूपरेखा के अंतर्गत पहली हेडिंग में प्रस्तावना लिखेंगे, फिर जनजातीय गौरव दिवस का उद्देश्य, जनजातीय समाज का इतिहास और गौरव, फिर लिखेंगे आदिवासी समाज के योगदान, फिर पांचवी हेडिंग में लिखेंगे स्वतंत्रता संग्राम में आदिवासियों का योगदान, छठी हेडिंग के अंतर्गत लिखेंगे जनजातीय नायकों की प्रमुख उपलब्धियाँ, सातवीं हेडिंग के अंतर्गत लिखेंगे आदिवासी समाज के समक्ष चुनौतियाँ, आठवीं हेडिंग में लिखेंगे सरकार द्वारा जनजातीय उत्थान के प्रयास, नौवीं हेडिंग में लिखेंगे जनजातीय गौरव दिवस का महत्व और अंत लास्ट में लिखेंगे निष्कर्ष। तो चलिए देखते हैं, पहली हेडिंग हमारी है प्रस्तावना। इसके अंतर्गत लिखेंगे जनजातीय गौरव दिवस भारत के जनजातीय समाज के ऐतिहासिक योगदान और गौरव का सम्मान करने का दिन है। यह दिन जनजातीय नायकों और उनके समाज को स्वतंत्रता संग्राम और सांस्कृतिक धरोहर के प्रति समर्पण के लिए सम्मानित करने का अवसर प्रदान करता है। जनजातीय गौरव दिवस प्रत्येक वर्ष 15 नवंबर को मनाया जाता है, जो महान स्वतंत्रता सेनानी बिरसा मुंडा के जयंती के रूप में भी मनाया जाता है। तो चलिए अगली हेडिंग में लिखेंगे हम जनजातीय गौरव दिवस का उद्देश्य। जनजातीय गौरव दिवस का मुख्य उद्देश्य जनजातीय समुदाय के योगदान को याद करना और उन्हें समाज में उचित सम्मान दिलाना है। इस दिन का उद्देश्य आदिवासियों की संस्कृति, उनकी परंपराओं और उनकी अमूल्य धरोहर का सम्मान करना है। साथ ही यह दिन जनजातीय समुदाय के सामने आने वाली चुनौतियों और उनके अधिकारों के प्रति जागरूकता फैलाने का भी है। अगली तीसरी हेडिंग के अंतर्गत लिखेंगे जनजातीय समाज का इतिहास और गौरव। भारत का जनजातीय समाज एक प्राचीन और समृद्ध इतिहास रखता है। जनजातीय समाजों का योगदान केवल क्षेत्रीय सीमाओं तक ही सीमित नहीं है, बल्कि उन्होंने समाज में अपने विशिष्ट कला, साहित्य, संगीत और सांस्कृतिक धरोहर को जीवित रखा है। उनकी परंपराएँ और रीति रिवाज भारतीय संस्कृति का एक अनिवार्य अंग है और इस समाज ने सदियों से अपनी स्वतंत्रता और अस्तित्व की रक्षा के लिए संघर्ष किया है।
फिर चौथी हेडिंग में लिखेंगे आदिवासी समाज के योगदान। भारत के आदिवासी समाज ने न केवल अपने अधिकारों की रक्षा की है, बल्कि भारतीय संस्कृति को एक नई दिशा देने में भी योगदान दिया है। जनजातीय समाज अपने रीति रिवाजों और परंपराओं के प्रति समर्पित रहता है, जो पर्यावरण संरक्षण, सामाजिक एकता, सामुदायिक भावना और न्याय पर आधारित होती हैं। उनकी कला, शिल्पकला और लोक नृत्य पूरे विश्व में प्रसिद्ध हैं और भारतीय संस्कृति को समृद्ध बनाने में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। पांचवी हेडिंग में लिखेंगे स्वतंत्रता संग्राम में आदिवासियों का योगदान। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जनजातीय समुदाय ने अनेक बलिदान दिए दिए। बिरसा मुंडा, सिद्ध सिद्धू कान्हू, तिलका मांझी, रानी दुर्गावती और रानी गाइदिन्ल्यू जैसे जनजातीय नेताओं ने स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेजों के खिलाफ संघर्ष किया। इन नायकों ने अपने समाज और देश की स्वतंत्रता के लिए अपने प्राणों की आहुति दी। छठी हेडिंग में लिखेंगे जनजातीय नायकों की प्रमुख उपलब्धियाँ। जनजातीय समाज में अनेक ऐसे नायक हुए हैं जिन्होंने साहस और वीरता के अनगिनत उदाहरण पेश किए। बिरसा मुंडा ने उलगुलान का नेतृत्व किया, जो एक स्वतंत्रता संग्राम का प्रतीक है। सिद्धू और कान्हू ने संथाल विद्रोह का नेतृत्व किया। रानी दुर्गावती ने मुगलों से अपने राज्य की रक्षा की और रानी गाइदिन्ल्यू ने ब्रिटिश शासन के खिलाफ नागा जनजाति समुदाय को संगठित किया। इन नायकों के योगदान को जनजातीय गौरव दिवस के माध्यम से समाज में जागरूकता के रूप में मनाया जाता है। छठी हेडिंग में, सातवीं हेडिंग में लिखेंगे आदिवासी समाज के समक्ष चुनौतियाँ। आदिवासी समाज कई चुनौतियों का सामना कर रहा है, जिसमें भूमि अधिकार, शिक्षा की कमी, रोजगार और स्वास्थ्य सुविधाओं का अभाव प्रमुख है। विकास की प्रक्रिया में आदिवासियों ने अधिकार की अनदेखी होने से वे हाशिए पर जा रहे हैं। जनजातीय गौरव दिवस के माध्यम से इन मुद्दों पर जागरूकता फैलाने और उनके समाधान के लिए आवश्यक कदम उठाने का अवसर मिलता है। अगली हेडिंग में लिखेंगे सरकार द्वारा जनजातीय उत्थान के प्रयास। सरकार ने जनजातीय समाज के विकास और अधिकारों की सुरक्षा के लिए कई योजनाएँ चलाई हैं। प्रधानमंत्री जनजातीय विकास योजना, वन अधिकार अधिनियम और शिक्षा एवं स्वास्थ्य के क्षेत्र में कई परियोजनाएँ शुरू की हैं। जनजातीय गौरव दिवस पर सरकार विभिन्न विकास योजनाओं का शुभारंभ कर आदिवासियों के आर्थिक और सामाजिक उत्थान के प्रति समर्पित होती है। आठवीं हेडिंग में लिखेंगे जनजातीय गौरव दिवस का महत्व। जनजातीय गौरव दिवस जनजातीय समाज के गौरव, उनके योगदान और उनके अधिकारों की रक्षा के लिए एक प्रतीकात्मक दिन है। यह दिन हमें भारतीय समाज के इस अनमोल अंग को सम्मानित करने और उनकी समस्याओं के प्रति संवेदनशील बनने का अवसर देता है। इस दिन को मनाने का उद्देश्य समाज में जनजातीय समाज के योगदान को उजागर करना और उनके उत्थान के लिए प्रयास करना है। अंततः लास्ट में लिखेंगे दसवीं हेडिंग में निष्कर्ष। जनजातीय गौरव दिवस जनजातीय समाज के बलिदान और योगदान को सम्मानित करने का एक महत्वपूर्ण अवसर है। बिरसा मुंडा जैसे वीर योद्धाओं के संघर्षों का को याद करके हम अपने समाज के प्रति उनका सम्मान प्रकट कर सकते हैं। यह दिन समाज के हर वर्ग को जनजातीय समाज के प्रति अपनी जिम्मेदारियों का एहसास दिलाता है और हमारे देश की एकता और अखंडता का प्रतीक है। तो साथियों, वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएँ आपको किस टॉपिक पर निबंध चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।